हेलो दोस्त, कैसे हैं? आज हम लोग Tense पढ़ने वाले हैं। बहुत सारा कमेंट आया, बहुत से लोगों का मैसेजेस आया कि सर आप कब बताएँगे कि आखिर Tense का स्ट्रक्चर ऐसा क्यों होता है, जो आपसे पिछले वीडियो में हम पूछे थे। आज हम आपके साथ ये सारा चीज़ शेयर करने वाले हैं। दोस्त, बस कॉमन सेंस की ज़रूरत है, हम लोग इसको बहुत अच्छे समझ जाएंगे। चीज़ें हम लोग सब कुछ जानते हैं, बट हम लोग को वो चीज़ पता नहीं होता। ठीक है, हमारे इन्वायरमेंट में एवरीथिंग is there, but क्या होता है ना कि वो कोई बताने वाला नहीं होता कि ये चीज़ ऐसा है। ठीक है, इसलिए हम लोग को पता नहीं चलता। ठीक है, आज हम लोग Tense शुरू करते हैं दोस्त। वीडियो लंबा बनेगा दोस्त, इसके बहुत सारे पार्ट्स बनेंगे, ध्यान से देखिएगा। कोई कोई चीज़ का शॉर्टकट नहीं होता। बहुत सारे वीडियोस में देखेंगे कि 30 मिनट में पूरा Tense खत्म, 40 मिनट में पूरा Tense खत्म, एक घंटे में Tense खत्म, संभव नहीं है दोस्त। क्या है ना कि जब तक आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा ना, आप समझ नहीं पाएंगे। जिस तरह का हम सवाल पूछे, किसी का हमको मैसेज नहीं मिला, कोई हमको इसका आंसर दिया, क्यों नहीं दिया आंसर? क्योंकि कॉन्सेप्ट की कमी। हम लोग बचपन से जो रटा रटा है फॉर्मेट में पढ़ा दिया गया है, हम लोग बस उसी को रट रहे हैं, समझने की कोशिश नहीं कर रहे हैं, इसलिए हम लोग उसका आंसर नहीं बता पा रहे हैं। वीडियो को ध्यान से देखिएगा, समझने की कोशिश कीजिएगा। जो जो बताएंगे दोस्त बहुत ध्यान से देखिएगा, समझिएगा और आपको बहुत मजा आएगा। वीडियो लंबा बनेगा, दो तीन चार पार्ट में बनेगा, पांच पार्ट में बनेगा। इसका पार्ट लंबा होगा दोस्त, सीरीज चलेगा Tense का। ये एक घंटे में ख़त्म होने वाला सेक्शन नहीं है दोस्त। ठीक है, कोई बोल देगा कि हम आधा घंटा में ख़त्म कर देंगे पूरा Tense, तो भैया आप हो सकते हैं कि बहुत अच्छे हों, हम लोग थोड़े उतने अच्छे नहीं हैं दोस्त। ठीक है, तो हम लोग का थोड़ा लंबा बनेगा। Tense, Tense हम लोग शुरू करने जा रहे हैं दोस्त। Tense क्या है? Tense मतलब काल। Tense पढ़ने के पहले थोड़ा सा हम लोग वर्ब, आपको याद होगा हम लोग ना वर्ब का सीरीज पढ़े थे, वर्ब पढ़े थे। नहीं आपको ध्यान है तो वर्ब का एक बार वीडियो देख लीजिएगा, pragyan pathshala डाल के आप चेक करेंगे या saroj tiwary डाल के चेक करेंगे तो आपको दिख जाएगा। तो वर्ब के बारे में बता दें, वर्ब से शुरू करते हैं दोस्त। हम लोग समझना जरूरी है क्योंकि सारा जो Tense है ना वर्ब से बहुत लिंक्ड है। बिना उसके मतलब एक शरीर है तो एक दिमाग है, बिना उसके दोनों का चोली दामन का साथ है, बिना उसके हम लोग आगे नहीं कर सकते। तो वर्ब किसको बोलते हैं हम लोग जानते हैं, जिस शब्द से किसी काम का करना या होना समझा जाए उसको हम लोग वर्ब बोलते हैं। बहुत बढ़िया बात है भैया। तो वर्ब क्या होता है? करना, यानी कि एक्टिव वॉइस टाइप का, होना मतलब पैसिव वॉइस टाइप का। यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं है। और जिस वर्ब से समय का पता चले उसको Tense बोलते हैं। कुछ ऐसा ही एकदम लेमन टर्म में बात करेंगे दोस्त, कोई हाई फाई टाइप का बात नहीं करेंगे, कोई बड़ा बड़ा शब्द का यूज नहीं करेंगे। हम वो सब यूज, शब्द का यूज करेंगे जो हम और आप अच्छे समझते हो। ठीक है, तो जिस वर्ब से समय का पता चले उसको हम लोग क्या बोलते हैं? Tense बोलते हैं। Tense कितने तरह का होता है दोस्त? अगर आप किसी से पूछेंगे तो सब कोई बोलेगा भैया Tense तीन तरह का होता है। ए Tense दादा है, इसका चार चार, इसका तीन बेटा है, मतलब present tense, past tense, future tense, उसका भी तीन तीन ठो बेटा, चार चार ठो बेटा है, simple present, present continuous, present perfect, present perfect continuous. बिल्कुल सही बात है भैया, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, सब ऐसा ही होता है। हम लोग अब क्या सीखते हैं? Tense. तो आपसे कोई पूछेगा भैया present tense क्या होता है, तो आप बोलेंगे भैया जो काम वर्तमान में चल रहा है इसको प्रेजेंट बोलते हैं। बहुत सुंदर बात है। पास्ट क्या होता है, तो बोलेंगे सर जो बीत गया वो पास्ट है, मतलब आज सुबह जो हो गई अब तो दोबारा जिंदगी में तो नहीं आने वाली, तो वो पास्ट हो गया। माने जो समय बीत रहा है, मान लेते हैं कभी दोपहर के बारह बजे हैं, रात के एक बजे हैं, तो एक बजे के पहले वाला समय लौट के नहीं आएगा और दोपहर के बारह बजे के पहले वाला समय लौट के नहीं आएगा। बहुत बढ़िया बात है। future tense क्या होता है, तो बोलेंगे सर जो आने वाला है, अभी मतलब मान लेते हैं बारह बजे है, तो बारह बजे के बाद वाला जो समय होगा वो क्या होगा? future tense होगा। बहुत सुंदर बात है। यानी कि जो चल रहा है वो प्रेजेंट, जो बीत गया वो पास्ट, और जो आने वाला है वो फ्यूचर। बहुत सुंदर बात है। तो भैया कुछ सवाल है मेरे पास आप लोगों के लिए। सवाल क्या है, अगर जो चीज बीत गया वो पास्ट है और जो चल रहा है वो प्रेजेंट है, ठीक है। तो मेरे मन में कुछ दुविधा है दोस्त इस Tense को लेकर। दुविधा ये है कि मान लीजिए कि हम अभी पढ़ा रहे हों और आप सभी बच्चे मेरे सामने बैठे हुए हों, ठीक है। आपको पढ़ाते पढ़ाते क्या हो गया है कि मेरा टाइम हो गया खाना खाने का, ठीक है। मान लेते हैं कि ग्यारह बज गया हो, बारह बज गया हो, और एक दूसरा बैच आया हो जिसमें आप लोग बैठे हों और हम खा रहे हों, रोटी सब्जी खा रहे हैं, ठीक है, रोटी सब्जी खा रहे हो, और आप में से कोई है, मान लेते हैं सुमित नाम का लड़का है, हम बोले बाबू आ जा यार खा ले कुछ मेरे साथ, अरे रोटी सब्जी खा रहे हैं खा ले मेरे साथ। तो सुमित मेरे पास जो आया है वो कितने बजे आया? वो भी आया है मेरे पास पढ़ने के लिए बारह बजे। तो अपने घर से आया होगा तो खा पी के ही आया होगा। तो क्या हमको बोलता है, सर आप खा लीजिए ना, हम खा के आए हैं। तो ना बाबू आ जा मेरे साथ खा ले भाई। तो बोला नहीं सर आप खाइए ना, हम खा के आए हैं। बहुत सुंदर बात है। क्या बोला हमको? आप खाइए ना, हम खा के आए हैं, ऐसे ही हमको बोला। वेरी गुड। वो आया कब मेरे पास? बारह बजे। घर से कब निकला होगा? घर उसका थोड़ा दूर था, साइकिल चला के आया बच्चा। तो कम से कम आधा घंटा लगा होगा। तैयारी होने में भी उसको कम से कम दस पंद्रह मिनट लगे होंगे। उसकी मम्मी उसको खिलाई कितने बजे होगी? साढ़े दस बजे के आसपास, ग्यारह बजे के आसपास आया है मेरे पास। यानी वो साढ़े दस बजे खाना खा के मेरे पास आया है बारह बजे पढ़ने के लिए, यानी डेढ़ घंटा उसको हो गया है। ठीक है, डेढ़ घंटा पहले खाया था और आके हमको क्या बोलता है, सर आप खाइए ना, हम खा के आए हैं। ऐसा क्यों हुआ? आप तो हमको बोले कि सर जो बीत गया वो पास्ट है, तो डेढ़ घंटा पहले का पास्ट नहीं था? बोलिए बाबू साहब, था ना? तो डेढ़ घंटा पहले पास्ट नहीं था, पास्ट था। चलिए एक सवाल हो गया भैया, बीता हुआ डेढ़ घंटा पहले का पहला क्वेश्चन क्या था आपका जो आपसे पूछे थे? डेढ़ घंटा पहले का वो आदमी का, वो बच्चा सुमित कब आया था? सुमित मेरे पास बारह बजे आया, बारह बजे नून को आया। वो खाना कितने बजे खाया था? दस तीस पे ए एम में खाना खाया था। तो ये डेढ़ घंटे का जो गैप हो गया ये पास्ट नहीं था, पास्ट था ना। चलिए एक और सवाल, दूसरा दूसरा क्वेश्चन ये है कि वही सुमित को जब हम पढ़ाना शुरू किए बारह बजे, तो मान लेते हैं हम बारह से एक पढ़ाए और हमको पढ़ाने में मन लग गया, टॉपिक भी बहुत अच्छी थी, बच्चे लोग भी बहुत इंटरेस्ट दिखाए, बोले सर थोड़ा और पढ़ा दीजिए। तो हम क्या किए, बोले बच्चा का मन रखना है, बच्चा तो भैया बच्चा है, तो बच्चा के साथ हम भी बच्चा बन गए और बोले ठीक है भैया चलो पढ़ लेते हैं साथ में। तो उसको पढ़ाते हुए हमको दो बज गया। अब दो बज गया, बच्चा दो बजे तक पढ़ लिया, बोला सर अब हम लोग घर जाएं? तो हम बोले जा बच्चा घर चल जा। तो सारे बच्चे उठे अपने अपने घर गए। अब घर जाता है सुमित, उसकी मम्मी पूछती है बेटा खाना निकालें, खाना खा ले बेटा, तू तो उससे सुबह में खाया था। तो सुमित बोलता है मम्मी हम सुबह में खाए थे ना, भूख नहीं लगेगा, जल्दी से खाना दीजिए, बहुत कस के भूख लगी है, पेट में हाथी घोड़ा दौड़ रहा है। तो मम्मी बेटा को निकाल के देती है। यानी कि जब वो घर पहुंचता है कितने बजे? दो बजे, टू पी एम को अपने घर पहुंचता है और खाना खाता है टू थर्टी के आसपास। टू थर्टी पी एम को वो क्या करता है, अपना लंच लेता है। यानी यहां पर वो क्या लिया था, अपना ब्रेकफास्ट लिया था। तो उसकी वो क्या बोला कि हम सुबह में ही ना खाना खाए थे, भूख नहीं लगेगा। यानी सोचिए उस समय डेढ़ घंटा पहले वो बोला खाना खाए थे, और वो वही डेढ़ घंटा दो घंटे बाद क्या बोलता है, मैंने खाए हैं, हमको क्या बोला सर हम खाना खा के आए हैं। डेढ़ घंटा पहले बोला था खाना खा के आए हैं, उसमें दो घंटा और ऐड कर दिया तो क्या बोला खाना खाए थे। ऐसा क्यों?
ऐसे ही ना आप भी बोलते हैं, हम खाना खा के आए हैं सर आप खा लीजिए, और दो घंटे बाद आप बोलते हैं सुबह ना खाना खाए थे, भूख नहीं लगेगा। तो भैया ये कॉन्ट्राडिक्शन समझ में नहीं आ रहा है। क्या डेढ़ घंटा पहले पास्ट था तो तीन घंटा पहले पास्ट नहीं होगा? दोनों तो पास्ट ही था ना, तो एक को आप प्रेजेंट में बोले, एक को पास्ट में क्यों बोले आप? चलिए कोई बात नहीं, एक दूसरा सवाल पूछते हैं आपसे, क्वेश्चन नंबर टू। ये तो वन का ही पार्ट था, क्वेश्चन नंबर टू। दोस्त देखिए पूरा कॉन्सेप्ट है, जब तक कॉन्सेप्ट नहीं समझेंगे पूरा Tense का ऑरा क्लियर नहीं होगा। दूसरा क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन ये है कि मान लीजिए, मान लीजिए कि हम लोग, हम आपके स्कूल में पढ़ाते हैं, ठीक है, मान लीजिए हम आपके स्कूल में पढ़ाते हैं और दो बच्चा है, एक सुमित है एक सलोनी है, ठीक है, दोनों दो स्कूल में पढ़ते हैं। अब सौभाग्य बोल लीजिए या दुर्भाग्य बोल लीजिए, उन लोगों का इंग्लिश का क्लास हम ही लेते हैं। अब क्लास लेते हैं भैया तो क्वेश्चन एग्जाम में होना था, टर्म एग्जाम था, तो क्वेश्चन प्रिंसिपल सर बोले कि भैया आप क्वेश्चन बना दीजिए, तो हम क्वेश्चन बना दिए, क्वेश्चन आप लोगों को दे दिए। और उस दिन हम स्कूल किसी कारणवश नहीं गए। अब ऐसा हुआ कि आपका एग्जाम भैया बहुत खराब चला गया। देखिए बुरा नहीं मानिएगा, बट समझने के लिए हम आपको बता रहे हैं, केस दे रहे हैं आपको। आप लोग का एग्जाम बहुत खराब चला गया, ठीक है, सलोनी का भी एग्जाम खराब हो गया और सुमित का भी एग्जाम बहुत खराब हो गया। क्वेश्चंस बढ़िया से बने नहीं, क्वेश्चंस का जो आप एक्सपेक्ट किए थे वो एक्सपेक्टेशन आया नहीं, पेपर बहुत खराब चला गया। और आप एग्जाम से बस निकल रहे होते हैं, गेट पे ही होते हैं, हम वहां पर पहुंच जाते हैं। कुछ काम होता है, मोटरसाइकिल से हम सामने देख, अरे सुमित दोस्त इधर आप आई, कैसा रहा पेपर? अब सुमित तो मने मन सोच रहा होगा कि सर जी कैसा घटिया सा क्वेश्चन दे दिए यार, हमसे बनाना ही बहुत खराब चला गया पेपर। तो सुमित को हम जब पूछे कि बेटा बता तेरा पेपर कैसा रहा, तो सुमित क्या बोलता है कि सर पेपर बहुत अच्छा गया। हम बोले यार क्वेश्चन दिखा। सर क्वेश्चन दोस्त को दे दिए। कौन कौन क्वेश्चन बनाया बेटा? सर याद नहीं है सर, सब बना दिए होंगे सर। ठीक है, बाकी सब ठीक तो रहा? हाँ सर सब ठीक था सर, सब बन गया। भैया सुमित तो गुस्से से क्वेश्चन फाड़ के फेंक दिया, लेकिन हमको क्या बोलता है, दोस्त को दे दिए, एग्जाम अच्छा गया। कौन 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 सा छोड़ा? सर याद नहीं। यानी सोचिए एग्जाम दे के बस निकला ही है, पांच मिनट ही हुआ होगा और वो सारा चीज को past tense में हमको बोल रहा है। और यहां पर डेढ़ घंटे पहले हमको वो प्रेजेंट में बोला है। ये सारा बात हमसे प्रेजेंट में बात हुई है, मालूम है आपको? अरे यहां पर पांच मिनट पहले की बात वो हमसे पास्ट में किया, सर भूल गए, याद नहीं, दोस्त को दे दिए, सब past tense. क्यों? यानी पांच मिनट में पास्ट, और डेढ़ घंटा में प्रेजेंट। अरे भैया समझ में नहीं आ रहा है। पाँच घंटा पहले, डेढ़ घंटा पहले की बात है तो वो प्रेजेंट में बोल रहा है, यहाँ पर पाँच मिनट पहले की बात है तो पास्ट में बोल रहा है। चलिए अब पहुँचे हम सलोनी के पास। सलोनी से पूछे सलोनी कैसा रहा दोस्त? सलोनी बोलती है उसका पेपर बहुत ख़राब गया, उसका तो और बदतर गया। वो बोलती है बहुत बढ़िया गया सर, भले मन में जो बोल रही होगी मेरे लिए, बट मेरे मुंह पे तो क्या बोलती है कि सर बहुत अच्छा पेपर गया। बोले वेरी गुड, बहुत अच्छा बात है बाबू। हम बोले क्वेश्चन कौन कौन सा बनाई? सर सब बना दिए सर। कोई क्वेश्चन छूटा नहीं सर। पेपर दिखा सर, मेरी दोस्त ले ली सर, जल्दी जल्दी में हम याद नहीं रहा उससे लेने के लिए। सब बहाना परफेक्ट था। सोचिए पेपर खराब गया, सब कोई हमसे ऐसा ही क्यों बोला कि सर पेपर बहुत अच्छा गया, पेपर ऐसा था, पेपर वैसा था। लेकिन भैया नंबर के जो आएगा तो आपको पता चल ही जाएगा कि हमको दो आया कि पाँच आया। ठीक है, चलिए दोनों प्रॉब्लम हो गया। एक सवाल और पूछते हैं आपसे, अगर आप लोग बैठ के पढ़ रहे हो, अगर हम आपसे बोलें कि भैया इसमें से कितने सारे लोग हैं जो दार्जिलिंग गए हैं, ऊटी गए हैं, कुल्लू गए हैं, मनाली गए हैं, गोवा गए हैं, मुंबई गए हैं, आप सबसे ये सवाल पूछा जाएगा तो आप क्या बोलेंगे? सर हम गए हैं सर। देखिएगा मेरा सवाल समझने की कोशिश कीजिएगा, मेरे शब्दों को पकड़िएगा। My words are very important to understand what I mean to say. Okay, just try to understand what I am trying to. आपसे पूछा जाएगा कि भैया बताइए कितने लोग गए हैं दार्जिलिंग, तो आप बोलेंगे सर हम भी गए हैं दार्जिलिंग सर। बहुत सुंदर। आपसे पूछा जाएगा गोवा कितने लोग गए हैं? सर हम भी गोवा गए हैं सर। दिल्ली कुतुब, कुतुब मीनार किसने देखा है? सर हम देखे हैं सर। क्या ऐसे ही आप लोग उत्तर देंगे? परफेक्ट, बिल्कुल सही, ये तरीका भी है उत्तर देने का। अगर अब हम आपसे पूछते हैं दार्जिलिंग कब गए? सर गए थे सर पिछले गर्मी की छुट्टी में। बहुत सुंदर बात है, पिछली गर्मी की छुट्टी अभी तो अभी जस्ट हुई थी ना, कि एक साल पहले हुई थी? एक साल पहले हुई थी। अब एक साल पहले की बात आप हम कैसे बोल रहे हैं? प्रेजेंट में बता रहे हैं ना। अब पाँच मिनट पहले की बात आप पास्ट में बताएं, हाँ यहाँ एक साल पहले की बात आप हमको प्रेजेंट में बता रहे हैं। सर गोवा कब गए थे बाबू? सर गोवा तो सर हम लोग अपने दोस्तों के साथ गए थे सर, उम, तीन साल पहले गए थे सर। बहुत सुंदर बात है, तीन साल पहले गोवा गए थे और आज हमको बोलते हैं सर हम गोवा गए हैं। का है भाई? आप लोग को समझ रहे हैं कि कितना पुराना बात को आप लोग बोल देते हैं कि सर हम गए हैं। अगर हम बोलें अपने बारे में तो हम पूरा भारत घूमे हैं सर, चंडीगढ़ में रहे हैं, कानपुर में रहे हैं, मोहाली में रहे हैं, चेन्नई में रहे हैं, हैदराबाद में रहे हैं, वारंगल में रहे हैं, गोवा में रहे हैं, बेंगलुरु में रहे हैं, मुंबई में रहे हैं, पूना में रहे हैं। क्या है ये सब? क्या आज रहे हैं? आज तो हम आपके साथ हैं, लेकिन बोल क्या रहे हैं? सर हम रहे हैं सर, कलकत्ता में भी रहे हैं, सिलीगुड़ी में भी रहे हैं सर, जलपाईगुड़ी में भी रहे हैं। क्या है ये? भुवनेश्वर में रहे हैं सर। ये सब क्या है?
हम रहे कब, बता कब रहे, आज, अभी आपके साथ। पुरानी बात है, दो साल पहले, चार साल पहले, पांच साल पहले, दस साल पहले की बात हम आपको अभी बता रहे हैं कि हाँ सर रहे हैं, दिल्ली में रहे हैं सर, कहाँ पर रहे हैं भैया, मालवीय नगर में रहे हैं सर, उसका बाजार अभी तक हमको याद है। मुखर्जी नगर में रहे हैं भैया, पूरा बाजार याद है, नॉर्थ कैंपस याद है, नेहरू नगर याद है, सब याद है। तो आप जहां भी रहे हैं आपको जगह याद है। आप बोल रहे हैं रहे हैं चार साल पहले, दस साल पहले, बोलते हैं हमको सब याद है सर, कैसे? यानी आप कितना कॉन्ट्राडिक्ट कर रहे हैं अपनी ही बातों को। एक बार बोलते हैं कि सर जो बीत गया वो पास्ट है, जो चल रहा है वो प्रेजेंट है, और जो बीता हुआ को भी आप प्रेजेंट में बोल रहे हैं, और जो अभी अभी जस्ट पांच मिनट पहले की बात है उसको आप पास्ट में बोल रहे हैं। ये बहुत कंफ्यूजन वाली बात है दोस्त। तब इतना सारा सवाल है, तब आपका तो ये Tense तो थोड़ा सा गड़बड़ लग रहा है भैया। डिफिनीशन ऐसा नहीं होना चाहिए। हम आपको एक डिफिनीशन देते हैं, ये मतलब मेरा पर्सनल है दोस्त, हम आपको बस अपने मन की चीज़ों को शेयर कर रहे हैं, इसलिए हम आपको बोले थे कि यहाँ समझने की ज़रूरत है, रटने की ज़रूरत नहीं है। रटेंगे तो बस वही हालत हो जाएगा और कोई शॉर्टकट नहीं होगा दोस्त, याद रखिएगा। मेरे बातों में, इस पढ़ाई में कोई शॉर्टकट नहीं है, कॉन्सेप्ट बेस्ड सारा पढ़ाई है। अगर इसको आप समझें तो बेहतर, नहीं तो जो रटा रटा फॉर्मेट है वो तो बेहतर है ही। समझेंगे तो गलतियां इतनी कम होंगी कि आपको मज़ा आ जाएगा, चांसेस नहीं है गलती होने की, नहीं तो फिर गलती तो होती ही रहती है हम लोगों से। हम लोग इंसान हैं भाई, बाय the way गलती तो हमारा फितरत है। चलिए समझते हैं। अगर इसका डिफिनीशन ऐसे करें, काम चाहे कभी भी खत्म हुआ हो, अगर इसका डिफिनीशन कुछ हम लोग ऐसा करें, आ, काम, इसका अगर हम डिफिनीशन ऐसे कहें तब देखिएगा शायद हमको लगता है कि मजा आएगा आपको, कुछ नया टाइप का चीज मिलेगा। काम चाहे, अरे भैया ये तो पेन ही नहीं चल रहा है क्या भैया मार्कर साहेब, काम चाहे कभी भी खत्म हुआ हो, काम चाहे कभी भी खत्म हुआ हो, ठीक है, कभी भी खत्म हुआ हो, आज, दस दिन पहले, एक साल पहले, दो साल पहले, दस साल पहले, पचास साल पहले, सौ साल पहले, कभी भी खत्म हुआ हो, उससे फर्क नहीं पड़ता। यदि यदि इस काम का असर है, इस काम का असर है, असर मतलब प्रभाव, इफेक्ट। अगर इस काम का असर है तो यह प्रेजेंट कहलाएगा, present tense में होगा। यदि असर नहीं है तो क्या होगा? past tense होगा। चलिए अब इसको हम लोग जस्टिफाई करने की कोशिश करते हैं। हम लोग अभी जो बोले कि भैया प्रेजेंट और पास्ट जो बीत गया वो हमारा पास्ट है, जो अभी चल रहा है वो प्रेजेंट है, तो इसको हम लोग कैसे करेंगे? अब बस इस वाले डिफिनीशन पे इसको सेट करने की कोशिश करते हैं। अब सेट कीजिए इस पे। काम चाहे कभी भी खत्म हुआ हो, अभी खत्म हुआ हो, दस दिन पहले खत्म हुआ हो, दस साल पहले खत्म हुआ हो, सौ साल पहले खत्म हुआ हो, हजार साल पहले खत्म हुआ, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर उस काम का असर अभी है वर्तमान में तो वो प्रेजेंट होगा, अगर नहीं असर है तो वो पास्ट हो जाएगा। एकदम सिंपल डिफिनीशन है दोस्त। अब सेट करें इसको पे को। चलिए पहला क्वेश्चन क्या था, जब हम पढ़ा रहे थे तो सतीश क्या बोला था कि सर हम खा के आए हैं और आप खा लीजिए। ठीक, सतीश हमको बोला, तो सतीश की बात को हम इस पे सूट कराने की कोशिश करते हैं। सतीश जब आया था मेरे पास पढ़ने के लिए बारह बजे, वो साढ़े दस बजे खाना खाया था। जब वो आया था तो उसका पेट में खाना था, पेट भरा हुआ था। वो हमको क्या बोला, सर हम खा के आए हैं, क्योंकि खाना का असर था, जो खाने कार्यक्रम हुआ था उसका असर था उसके पेट में, भोजन था, खाना पचा हुआ नहीं था, तो अब खा नहीं सकता था। तो हमको क्या बोला, सर आप खा लीजिए, हम खाना खा के आए हैं। लेकिन वही जब वो ढाई बजे घर गया, अपनी मम्मी से बोला, तो खाना तब तक पच चुका था। तीन चार घंटे में खाना हम लोग का पेट से लगभग पचा हुआ टाइप का हो जाता है, तो खाना पच रहा था या पच चुका था। जब खाना पच गया था तो उसकी मम्मी को क्या बोला, वो सुबह में ही ना खाए थे, खाना दीजिए भूख लगा है। समझ में आ रहा है? ये सिंपल सा बात था दोस्त। खाने का असर था, खाने का असर था तो किसमें होगा? प्रेजेंट में। इसलिए सतीश क्या बोला, सर ये present tense है। सतीश present tense में बोला था ना, हम खाना खा के आए हैं। यूज करते हैं, क्यों यूज करते हैं हमको मालूम नहीं, समझ रहे हैं? यूज तो करते हैं बट क्यों करते हैं हमको पता नहीं चल रहा है क्यों करते हैं। चलिए दूसरा क्वेश्चन क्या था, सतीश और सलोनी वाला था, एग्जाम में पेपर खराब गया था। अब सतीश और सलोनी क्या किए थे, इनका पेपर खराब गया था, अब ये चाह नहीं रहे थे कि उस चीज को याद करना, उस चीज को वो याद नहीं करना चाहते क्योंकि वो उनके लिए नाइटमेयर था, बहुत बुरा मतलब भयानक सपना था। इतना घटिया पेपर गया तो उसको वो याद नहीं करना चाह रहे थे, और उसमें भी मेरे साथ, अरे बाप रे बाप, ये क्या हो गया, ये आदमी मेरा पेपर खराब करवा दिया, ऐसा घटिया पेपर सेट किया और हमको बताया भी नहीं, पढ़ाता भी है आदमी हमको और बताया भी नहीं, और मेरे पेपर खराब चला गया। अगर हिंट भी कर दिया होता तो मेरा पेपर अच्छा गया होता। तो भैया हम तो हिंट भी नहीं करते किसी को बताते सर, पढ़ाते तो किसी को हिंट भी नहीं करते, एग्जाम में तो खास करके भैया अपने दम पे पढ़िए तो मजा आएगा। वो जो अपने दम पे जो नंबर लाने का जो मजा है ना दोस्त, उसकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं है दोस्त, वो किसी से मैचलेस है, वो अनकम्पेरेबल है, कोई तुलना ही नहीं है उसका, ठीक है। तो क्या होगा, वो याद नहीं करना चाह रहा था, उस काम का असर नहीं रखना चाह रहा था, इसलिए वो हर बात को क्या बोला हमको, सतीश और सलोनी past tense है। देखते हैं तीसरा क्वेश्चन क्या था, हम आप लोगों से पूछे दार्जिलिंग कितने लोग गए हैं, ऊटी कितने लोग गए हैं, गोवा कितने लोग गए हैं, कुल्लू कितने लोग गए हैं, तो आप लोग सब हाथ उठा के हमको बोले थे। अब उसका उदाहरण देते हैं, कोई बोला सर हम दो साल पहले गए, कोई बोला हमको सर लास्ट वेकेशन में, कोई बोला हमको तीन साल पहले गए, कोई बोला सर हम पाँच साल पहले, कोई कोई बोलेगा हम दस साल पहले गए। सोच के देखिए, जो दिल्ली में रहा क्या बोला, सर हम मालवीय नगर गए थे सर, कुतुब मीनार गए थे सर, वहाँ ऐसा था सर, वहाँ ऐसा था, वहाँ इतना बड़ा ऊंचा था, ऐसा था, मिनरेट था, सब कुछ था। अब आपको क्या लगा, अरे भैया आपको तो सब कुछ याद है ना, आप वहां घूमे उस काम का पूरा असर है ना, तो सेंटेंस को आप प्रेजेंट में बोल रहे हैं। असर नहीं होता तो आप पास्ट में बोल देते, सर गए तो थे सर वहां पर, कोई याद नहीं है सर, गए थे सर तीन साल पहले गए थे, अरे सर लिखिए गए थे, याद नहीं है आपको तीन साल पहले, और हमको दस साल पहले का चीज याद है, तो हम प्रेजेंट में बोलेंगे और आप पास्ट में बोल रहे हैं, बस सिंपल। आपसे कोई पूछेगा अरे कल क्या खाए थे शाम को, क्या खाए थे सर कल शाम को, सर याद कर रहे हैं सर, याद कर रहे हैं सर, सर क्या खाए थे, याद है। सोचिए कल शाम का बात है, आपको याद नहीं है तो आप past tense हो गया ना। असर खत्म होते ही वो पास्ट हो जाता है, असर रहेगा तो प्रेजेंट, असर नहीं है तो पास्ट। सिंपल, एक ही डेफिनेशन है दोस्त, काम का असर है तो प्रेजेंट, काम का असर नहीं है तो पास्ट। क्लियर हुआ? चलिए एक छोटा चीज आपको और बता दें, हम लोग का वीडियो जो कि बहुत लंबा बनेगा दोस्त, ये पूरा Tense का सीरीज बनेगा, तो एक छोटा चीज और समझ लीजिए, जो हम लोग आजकल जो Tense पढ़ रहे हैं, present tense, past tense और future tense, क्या है दोस्त, present tense, past tense और future tense.
तो मॉडर्न इंग्लिश ग्रामर में क्या होता है कि इन दोनों Tense के बारे में ज़्यादा चर्चा होती है। अब present tense के जगह पर यहाँ पर टाइम लिख दी जाती है, प्रेजेंट फ्यूचर टाइम। अब फ्यूचर टाइम का, फ्यूचर टाइम को टाइम लगाकर हम लोग पूरा उसका अर्थ निकाल लेते हैं। अगर कोई आपसे पूछे कल मैं पटना जाऊंगा, I will go to Patna tomorrow, आप ऐसे बोलते हैं। या कोई ऐसे भी तो बोल सकता है I am going to Patna tomorrow. कोई ऐसे भी तो बोल सकता है I go to Patna tomorrow. सब बात तो सही है दोस्त, अर्थ तो एक ही निकल रहा है। प्रेजेंट में बोल रहे हैं फिर भी अर्थ फ्यूचर में निकल रहा है, फ्यूचर बोल रहे हैं फिर भी अर्थ फ्यूचर में निकल रहा है। तो हम इतना लेंदी क्यों करें? आप लोग जानते हैं ना कि हम लोग सारे लोग आज के समय में क्या होता है, शॉर्टकट चाहते हैं, काम को आसान करना चाहते हैं। तो काम को आसान कैसे होगा? चीजों को छोड़ के। आसान कैसे होगा? दस काम करना है, दस काम करके दस रुपए मिलता है। अब कुछ ऐसा काम कर लें कि पांच काम करके दस रुपए मिलता है, तो पांच काम को छोड़ना आसान है, छोड़ दो, पांच ही काम करना पड़ेगा। तो हम लोग ऐसे भी छोटा काम करना चाहते हैं, ठीक है। तो इतना लंबा को उससे बढ़िया शब्द लगा दीजिए, इस, इसी से काम चला लेते हैं। तो इसलिए मॉडर्न इंग्लिश ग्रामर जितने भी ग्रामेरियन हैं वो लोग क्या बोल रहे हैं कि इसको अब फ्यूचर टाइम से इंडिकेट करें रेदर कि इसको पूरा Tense की तरह लें, ठीक है। तो इन दोनों से हम लोग पूरा Tense का काम चला लेते हैं, खाली फ्यूचर टाइम ऐड करते हैं, हम लोग का पूरा अर्थ निकल जाता है दोस्त, ठीक है। चलिए इस पार्ट में हम लोग यहां तक समझ गए कि आखिर Tense में असर का कितना बड़ा रोल है, क्यों हम लोग प्रेजेंट यूज करते हैं, क्यों हम लोग पास्ट यूज करते हैं। अब आपको हमको लगता है समझ में आ रहा होगा। अगले वीडियो में हम लोग ये सीखेंगे कि इसका अब सेग्रीगेट करेंगे कि present tense का चारों पार्ट है, एक एक करके समझेंगे, उसका स्ट्रक्चर समझेंगे, क्यों होता है जिसके लिए हम लोग इतने बेचैन हैं उसका भी मतलब समझेंगे क्यों होता है वो। ठीक है दोस्त, मिलते हैं अगले वीडियो में इसके नेक्स्ट सेक्शन के साथ। Thank you. बढ़िया से पढ़िएगा, समझने की कोशिश कीजिएगा, जब तक समझेंगे नहीं बनेगा नहीं दोस्त। यूज तो करते हैं, क्यों करते हैं नहीं मालूम है, तो कोशिश कीजिए क्यों करते हैं, ठीक है। जय हिंद।